सवाल है कि उस प्राइवेट मेंबर बिल में है क्या और इसे लाने की जरूरत क्यों पड़ी?
सुमित जी, जिन सवालों को लेकर मैं विधानसभा में पिछले दो सालों से जो सवाल कर रहा हूं सरकार से, विधायिका का काम ही होता है कार्यपालिका से सवाल करना। उन सवालों का जवाब जब नहीं मिला और हमको दोबारा अवसर मिला सरकार में शामिल होने के लिए, और उस अवसर में हमने सरकार में रहते हुए मैंने लिखा भी बॉबसीट पीत पत्र जो सबसे आ, हमारे पास इंस्ट्रूमेंट होता है कोई भी काम को आगे बढ़ाने के लिए, और जब उस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई तब मैंने आगे की बातों को लेकर के सभी को पता है कि मेरे क्या बयान रहे हैं, उसको मैं दोहराना नहीं चाहता हूँ।
हम्म।
लेकिन एक चिंता की चिंता का विषय है कि चुनाव में हम लोग जितना भी बात कर लें किसानों का, अपने घोषणा पत्रों में, वचन पत्रों में जो भी वायदा कर लें, लेकिन जब हम लोग सरकार बना लेते हैं या हम लोग सरकार में ना भी हों तो उन सवालों को हम लोग इग्नोर करना शुरू कर देते हैं।
हम्म।
और इसका परिणाम है कि बिहार आज बहुत पीछे जा चुका है, जिसका अंदाज़ा नहीं। कल अपने हम प्रेस कॉन्फ्रेंस में विस्तृत आंकड़े भी हमने साझा किया था मीडिया के सामने, और उस आंकड़ों से कोई अभी असहमत भी नहीं है।
हम्म।
पिछले 24 घंटा में कोई, कोई ऐसा नहीं मुझे सूचना है कि कोई इस आंकड़ों से असहमत है।
हम्म।
सवाल के उठाने से तरीके को लेकर सहमति असहमति है, लेकिन मुद्दे पर असहमत तो मुझे अभी तक कोई नहीं दिखा।
नहीं, लेकिन प्राइवेट मेंबर बिल लाने की जरूरत आपको क्यों पड़ी? क्या आरजेडी में आप, आप आरजेडी का घोषणा पत्र है, आपने दिखाया घोषणा पत्र में मंडी सिस्टम लाने की बात है, तो क्या आरजेडी में आप बात नहीं रख सकते थे कि साहब हम इस घोषणा पत्र में हमने ये कहा था, हमको सरकार में रहकर अब ये बात मनवानी चाहिए, लाना चाहिए, इसलिए कर सरकारी बिल हो सकता था?
मैं इस बात को जब मैं 2 अक्टूबर को महात्मा गांधी जी के जयंती पर जिस दिन मैंने इस्तीफा दिया था, उसके उसके बाद छः दिन चार दिन बाद राष्ट्रीय जनता दल का राष्ट्रीय अधिवेशन दिल्ली में हुआ था।
हम्म। हम्म। हाँ।
उसमें आर्थिक प्रस्ताव के प्रस्ताव संख्या छः में साफ शब्दों में लिखा है कि हम किसानों के पक्ष में हम कानून लाएंगे। राष्ट्रीय जनता दल स्टेक होल्डर है इस गवर्नमेंट का एक हिस्सा जरूर है, लेकिन हम बहुमत में नहीं हैं और जो गठबंधन की सरकार है उसकी जो मजबूरी है उससे राष्ट्रीय जनता दल भी एक उसका हिस्सा होने के चलते आप कह सकते हैं कि वो दबाव में है।
लेकिन मैं विधायिका का सदस्य होने के नाते, मैं कार्यपालिका के सदस्य मंत्री होने के नाते मैं दबाव में था, चूँकि मुख्यमंत्री का विशेषाधिकार है किसी को मंत्री रखते नहीं रखते।
हम्म।
अगर मैं इस्तीफा नहीं देता तो मुझे शायद बर्खास्त भी किया जा सकता था, लेकिन विधायिका के सदस्य होने के नाते मुझे कोई दबाव नहीं है और मैं किसी दबाव में नहीं हूँ।
हम्म।
पार्टी के नीतियों और सिद्धांतों के अनुरूप हम इस पूरे मामले को हम आगे बढ़ा रहे हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि बिहार की जनता के हितों में जो हम लोगों ने घोषणा पत्रों में सभी राजनीतिक दलों ने वायदा किया था, उस वायदा के अनुरूप इस बिल का जो प्राइवेट बिल है इसका समर्थन लोग करेंगे। और पूरी उम्मीद है कि बिहार को एक लंबे समय के बाद जो अन्याय हुआ है किसानों को, एक छोटे से कानून के जरिए, देखिए इसमें कोई आर्थिक पहलू नहीं है अभी, कोई हम आर्थिक मदद की बात भी नहीं कर रहे हैं सरकार से, हम एक कानूनी पहलू की बात कर रहे हैं कि कानून के जरिए प्रोटेक्शन मिलना चाहिए किसानों को एक बाजार के रूप में, और मुझे उम्मीद है कि यह लागू होगा।
हम्म। हम्म।